नमस्कार दोस्तों हमारी यूटीब चनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज अक्षे तृत्या का पावन पर्व है और हमारी हिंदू शास्त्रों में अक्षे तृत्या को बेहद ही शुक्तिन माना जाता है और इस दिन भगवान विश्नों और मानलक्ष्मी की पूजा की जाती है कहते हैं इस दिन मानलक्ष्मी और भगवान विश्नों की पूजा करने से अक्षे धन की प्राप्ति होती है अक्षे का अर्थ होता है जिसका कभी नाश ना हो और आज हम आपको शास्त्रों में लिखा अक्षे तित्या से जुड़ा एक ऐसा गुप्त मंत्र बताने जा रहे हैं जिसके मात्र जाब से ही आपको मालक्षमी का पूर्ण आशिरवाद प्राप्थ हो जाएगा और मालक्षमी की असीन क्रिपा आप पर सालों साल बनी रहेगी तो इसलिए अब इस वीडियो को ध्रान से देखें और अंत तक हमारे साथ जुड़े रहे दोस्तों मंत्र बताने से पहले मैं आपको पता दूं कि अक्षे तित्या इतनी खास क्यूं होती है दोस्तों आज के दिन मनुश्य अपने स्वज़नों द्वारा जाने अंजाने में किये गए अपराधों की सच्चे मन से ईश्वर से शमा प्राप्ना करे तो ईश्वर उसके अपराधों को भी शमा कर देते हैं उसे सरकुन प्रदान करते हैं अतह इस दिन अपने दुर्गुनों को भगवान के चर्णों में सदा के लिए अर्पित कर उनसे सद्गुनों का बरदान मांगने की भी परंपरा है। स्कंद पुरान के अनुसार वैशाक मास को ब्रम्हा जी ने सब मासों में स्ष्रेष्ट बताया है। बिलकुल ऐसे ही जैसे सत्रू के समान कोई दूसरा यूग नहीं, वेदो के समान कोई शास्त नहीं, गंगा के समान कोई तीर्थ नहीं, उसी भांती वैशाक मास के समान अन्य कोई महना नहीं। मानता है कि इस दिन पूजा करने से वेक्ति को शिग्र ही उसका फल प्राप्त हो जाता है और उसकी हर परेशानिया खत्म हो जाती हैं साथ ही मनोवान्शित फल की प्राप्ती होती है तो अब बात करते हैं मंत्र के विशे में दोस्तों मंत्र इस प्रकार है दोस्तों इस मंद्र का जाप आपको आशे तुद्या के रात सोने से पहले अपने घर के मंदिर में मालक्ष्मी की नाम का दीपक जलाते हुए कम से कम तीन बार करना है इसके बाद मालक्ष्मी से धन प्राप्ति के लिए प्राप्तना करें दोस्तों मालक्ष्मी को प्रसंद करने के लिए यह एक अचूप मंत्र है इस मंत्र के जाब से मालक्ष्मी जल्द ही प्रसंद हो जाती है यदि दोस्तों आपको हमारी जानकारी अच्छी वगी हो